हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं LIC IPO के अलॉटमेंट स्टेटस के बारे में। आज जैसा कि आप सबको पता ही है कि 12 तारीख है और 12 तारीख को एलआईसी का अलॉटमेंट आने वाला था। तो आज अलॉटमेंट किस प्रकार से चेक करना है इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे चेक करें कि आखिर हमको आईपीओ मिला है या नहीं मिला है। और इंपॉर्टेंट जो चीज़ यहाँ पे निकल के आती है कि आईपीओ मिलने के बाद भी अब मार्केट जो है वो अनसर्टेन है। मार्केट के अंदर लगातार अगर आप देखेंगे जब से LIC IPO आता हुआ देखने को मिला है, बाज़ार जहाँ पे था वहाँ से काफ़ी नीचे आता हुआ देखने को मिल गया। आज 15,700 के लेवल के दर्शन भी हो गए। सो कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर एक बहुत बड़ा आपको करेक्शन आता हुआ देखने को मिल चुका है। कह सकते हैं ऑलमोस्ट मार्केट में आपको जो करेक्शन आता हुआ देखने को मिला है वो क्लोज टू 20% हो चुका है। सो ग्रे मार्केट प्रीमियम भी अगर आप देखेंगे तो दिक्कत वाली आपको आती हुई देखने को मिल रही है। तो उसके बारे में बात करेंगे कि प्रॉफिट के चांसेस है कि नहीं, बट उससे इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने एप्लीकेशन लगाया तो आखिर आपको चेक कैसे करना है, उसके बारे में इस वीडियो में मेनली बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। दोस्तों LIC IPO याद रखिएगा, LIC IPO का जो आपको प्राइस बैंड मिलने वाला है, अगर आप रिटेल कैटेगरी से लगाए तो आपको नौ सौ चार रुपये का मिलता हुआ देखने को मिलेगा। अगर आपने इसके अंदर पॉलिसी होल्डर कैटेगरी से लगाया तो आपको एट एटी नाइन रुपीज़ का एक शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा। अब अलॉटमेंट के बारे में बात करते हैं कि अलॉटमेंट का किस प्रकार से यहाँ पे चांसेस आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है, उसके बारे में तो बहुत इंपॉर्टेंट बात करेंगे करेंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा जो डेट है बारह तारीख, वो आज काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज ही आपको अलॉटमेंट भी आता हुआ देखने को मिलने वाला है। अब दोस्तों सबसे लो सब्सक्रिप्शन किस प्रकार से आया था। सब्सक्रिप्शन अगर आप देखेंगे तो retail category almost two time subscribe हुई थी। एंड जहाँ पे आप देखेंगे अदर्स कैटेगरी, अदर्स कैटेगरी कौन सी है, पॉलिसी होल्डर्स, अब six point one two times. अब इसमें याद रखिएगा डिफरेंस है, अगर आपने रिटेल कैटेगरी से लगाया तो रिटेल कैटेगरी तो लॉटरी बेसिस पे, यानी हर दो में से एक जने को ये आईपीओ मिलता हुआ देखने को मिलेगा, ये बात साफ है। लेकिन पॉलिसी होल्डर क्या था कि जितना गुना ये सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिलेगा, जैसे सिक्स टाइम सब्सक्राइब हुआ है, तो अगर आपने इसके अंदर छः लॉट लगाए तो आप मान के चलिए कि आपको एक लॉट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो इसमें एक प्रपोर्शनेट बेसिस पे ये इस पे अलॉटमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, ये बात नोट करके रखिएगा कि अगर आपने छः लॉट लगाया है एलआईसी के अंदर तो आप मान के चलिए कि आपको एक लॉट मिलता हुआ देखने को मिलेगा, एक से ज़्यादा भी मिल सकता है बट कम से कम एक लॉट तो आपको मिलता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो यहाँ पर क्या है, प्रपोर्शनेट बेसिस है। अब किन बहुत लोग होंगे जिन्होंने सिर्फ एक लॉट लगाया तो आपकी प्रोबेबिलिटी ऐसा नहीं है कि बहुत ज़ीरो है, लेकिन हाँ अगर यहाँ पे जिन लोगों ने छः छः लॉट लगाए या उससे ज़्यादा लॉट लगाए उनको मिलने के बाद आपके ऊपर आया जाएगा। तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो ये अगर आपने सिर्फ इससे लगाया तो प्रपोर्शनेट बेसिस पे हुआ, बट अगर आपने रिटेल कैटेगरी से लगाया तो रिटेल कैटेगरी में तो लॉटरी बेसिस ही है कि आपके अगर दो में से दो आपने लॉट लगाए तो दो में से दो आपको हंड्रेड परसेंट में एक कोई मिल जाएगा या फिर दो में से एक लॉट मिल जाएगा। तो ये लॉटरी बेसिस है रिटेल कैटेगरी वाला, और जो अदर्स है वो प्रपोर्शनेट बेसिस है, एम्प्लॉय वाला भी प्रपोर्शनेट बेसिस है अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय हैं तो। अब इंपॉर्टेंट चीज़ कि आखिर चेक कैसे करना है कि अलॉटमेंट मिला है या नहीं मिला है।
तो दोस्तों सबसे पहले हमको bse की वेबसाइट पे आना है। अब bse की वेबसाइट पे आने के बाद हमको करना क्या है, हमको जाना है, ये जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इशू टाइप पे। इशू टाइप पे आपको इक्विटी पे क्लिक कर देना है। इक्विटी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक बार साइट रीलोड हो जाएगी। अब इसके दोस्तों आपको करना क्या है, इशू नेम पे क्लिक करना है। अब अगर आप इशू नेम देखेंगे तो इशू नेम पे कुछ क्लिक नहीं हो पा रहा है। इसका मतलब क्या है कि अभी तक अलॉटमेंट की जो प्रोसेसिंग है वो स्टार्ट नहीं हुई है। यहाँ पर अलॉटमेंट की जो प्रोसेसिंग है वो कह सकते हैं स्टार्ट होती हुई देखने को मिल जाएगी। अब सिलेक्ट चल चुका है। सो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो साइट है वो डेफिनेटली थोड़ी सी ग्लिच पे चल रही है, बट यहाँ पर साफ साफ दिखा रहा है life insurance corporation of India. अब bse की वेबसाइट का एक ग्लिच क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। एक ग्लिच इसके अंदर ये होता है कि जो I P Os होते हैं वो आते हैं उसके पहले ही देखिए यहाँ पे अलॉटमेंट चालू हो जाता है दिखना, बट ऐसा होता नहीं है। जब तक अलॉटमेंट नहीं आएगा तब तक यहाँ पर क्या होगा, नो रिकॉर्ड फाउंड दिखाएगा। अब यहाँ पर आपके पास दो चॉइस है, या तो आप अपना एप्लीकेशन नंबर डाल दीजिए। काफ़ी लोग कहते हैं कि सर हमारे पास अपना एप्लीकेशन नंबर नहीं है, तो आप अपना पैन नंबर डाल दीजिए। पैन नंबर यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं, फिर then I am not a robot पे क्लिक कर दीजिएगा एंड सर्च कर दीजिएगा। अब यहाँ पर होता क्या है बहुत बार कि bse पे नो रिकॉर्ड फाउंड दिखाता है। नो रिकॉर्ड फाउंड का मतलब ये नहीं कि आपको अलॉटमेंट नहीं मिला है। नो रिकॉर्ड फाउंड का मतलब यही है कि अभी तक अलॉटमेंट की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट नहीं हुई है। फ्रेंड्स, अलॉटमेंट की जो प्रोसेस होती है उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा टाइम लेती है। ये ऐसा नहीं कि बहुत चुटकी में बजा के आपको चालू हो जाएगा अलॉटमेंट, पता चलना कि हाँ किस किस का हो गया है। मोस्टली अलॉटमेंट के जो दोस्तों यहाँ पर, अ, कह सकते हैं कि प्रोसेसिंग है वो पाँच पी एम के बाद स्टार्ट होती है, कभी कभार सात भी बज जाती है, कभी कभार आठ भी बज जाती है। तो अभी तक एल आई सी का जो अलॉटमेंट का प्रोसेसिंग है अभी तक तो स्टार्ट नहीं हुआ है। अब यहाँ पर फुली कंफर्म होने के लिए हम इसकी रजिस्टर्ड वेबसाइट पर जाएंगे। bse की वेबसाइट से ज़्यादा मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप रजिस्टर्ड वेबसाइट पर जाके चेक करिएगा। जो रजिस्टर्ड वेबसाइट है वो है kfintech। अब फ्रेंड्स हम kfintech की वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे अलॉटमेंट स्टेटस पे जाएंगे, रिसेंट I P Os पे क्लिक कर रखा है। सो अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो रेनबो चिल्ड्रन मेडिकेयर दिखा रहा है, एडलवाइज दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पर कहीं से कहीं तक भी अगर आप देखेंगे तो अभी तक शो नहीं हो रहा है। जो आईपीओ है वो है एलआईसी का। तो एलआईसी का अभी तक आईपीओ शो नहीं हो रहा है। इसका मतलब जैसे मैंने कहा कि अलॉटमेंट की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट नहीं हुई है। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, वहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। या तो आपके पास अगर एप्लीकेशन नंबर नहीं है तो डीपी क्लाइंट आईडी तो होगी होगी, अगर डीपी क्लाइंट आईडी भी नहीं है तो आपके पास पैन नंबर तो होगा ही होगा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, आप किसी में से भी एक आप यहाँ पे फिल करिए, कैप्चा पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपको आईपीओ मिल जाएगा तो आप यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा सिक्योरिटीज अलॉटेड या फिर अमाउंट एडजस्टेड, इन दोनों में से एक चीज़ लिखी हुई आ जाएगी। इसका मतलब क्या है, अगर सिक्योरिटीज अलॉटेड में सारे का सारा दिखाता है इसका मतलब है कि आपको अलॉटमेंट लग गया है। अगर नहीं दिखाता है इसका मतलब है कि अलॉटमेंट नहीं लगा है। सो ओवरऑल इस प्रकार से यहाँ पे काम होता हुआ देखने को मिलेगा। अब कह सकता हूँ कि देखिए बेस्ट ऑफ लक भी नहीं बोलूँगा because जो अनसर्टेनिटी है मार्केट के अंदर की हो सकता है कि एलआईसी का आईपीओ भी इस बार डिस्काउंट पे लिस्ट हो जाए, बट ठीक है कंपनी बहुत बढ़िया है तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। याद रखिएगा मार्केट जब भी बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा स्टॉक बढ़िया ही करेगा। सो ऐसा कोई डरिए मत, घबराइए मत, किसी को नहीं पता कि आने वाले दो तीन दिन में मार्केट कुछ कहाँ पे जाएगा, हो सकता है कि मार्केट रिकवरी दिखा दे। सो डेफिनेटली पॉजिटिव यहाँ पर आपको मैं कहूँगा कि रहिएगा। अगर आपको आईपीओ मिल भी जाता है तो I think एक बढ़िया कंपनी मिली है, इस हिसाब से आप सोच के चलिएगा because company जो है वो अपने आप में बहुत शानदार है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए वीडियो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.